मेरा नम भावना शुक्ला है, मैं कानबू से हूँ, इस साल मैंने नीट का पेपर दिया था एंड ओफिशल आंसर की से मैच काने के बाद मेरा नीट 2023 एक्सपेक्टिड स्कोर है 663 इसके लिए मैं थैंक्स बोलना चाहूंगी, अपने फैंिली को, अपने पैरेंट को अपने चाशाजी को जिनोंने हमेशा मेरा सपोर्ट किया मुझे मोटिवेट किया मिरे साथ खड़ी रहे 21 में मैंने नीट का पेपर दिया था जिसमें मेरे मार्क्स थे 577 जिससे मैंने BMS में मिशन लिया मैंने इस साल नियो लाइट इंस्टिटूट की स्कोर बूस्टर टेस्स सीरीज वायर नसी के टेस्स सेंटर पर सुशीन मिशा सर की गाइडेंस में जॉइन करी थी नियो लाइट की टेस्स सीरीज की सबसे बड़ी खास बात यह है कि एंसी आर्टी बेस्ट है इसमें एंसी आर्टी की हर एक लाइन को कवर किया जाता है मैं स्पेशल थाइंस इसपी सिंग सर को भी बोलना चाहूंगी जिन्के रफिटभाय रवीजन क्लास ने मेरे रवीजन को काफी बूउस्ट किया शीनिसर का रफिटफायर में एंसी आर्टी की हर एक लाइन को कई बार रिवाइस कराया जाता THा मैंने साल सिर्फ सिल्फ स्टडि पर और एंसी आर्टी पर फोकस किया क्योंकि नीट का अलमुस्ट प्रेपर NCRT बेस जोता है उसमें NCRT की लाइन से क्वेश्टन आ जाता है especially by your chemistry के NCRT मैंने इस साल previous questions भी solve करें और NCRT पर focus किया खुद पर विश्वास रखा क्योंकि अगर आपको खुद पर विश्वास है तो एक नए गिन आप सफल जरूर होंगे और अगर आप टेस्ट दे रहे हैं तो आप ये भी कर सकते हैं कि टेस्ट में जो आपकी question गलत हो रहा है उसे आप note करिए copy में ताकि आप next test paper देने जाएं तो उन्हें बार-बार revise कर सकें ताकि वो जो गलती आपकी test में हो रही है वो आपके paper में ना हो और अपने family से भी बाते करिए वहां से आपको positive motivation मिलेगा positive energy मिलेगी जब मैं need देने गई थी तो मुझे लगा नहीं था कि मैं कोई और paper दे रही हूँ मुझे लगा मैं new light का paper दे रही हूँ और मैंने bio का paper almost 30 minutes में solve कर लिया था और need की preparation करने वाले लोगों से मैं यह बोलना चाहूँगी कि हर एक subject को equal importance दीजे क्योंकि अगर आपको अच्छे marks score करने हैं तो हर एक subject पर देहाने ना पड़ेगा तो आप NCRT को अच्छे से रवाइस करिए and all the very best to all the future need to aspiring per need 2024 and special thanks to SP Singh sir and new light institute thank you